दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि अगर आप कहीं काम करते हैं और फिर वहां पर आपको सैलरी नहीं दिया जाता है और यहां पर जब आप सैलरी मांगते हैं तो आपको नौकरी से निकालने की बात कही जाती है कि तुम अब नौकरी छोड़ दो। ऐसा होता है। यहाँ पर जो अपने मालिक होते हैं वे अपने बदले की भावना को पूरा करने के लिए आपको नौकरी से निकालने की बात कहते हैं। जब जब आप सैलरी मांगते हैं तब तब वे यही बात करते हैं। तो यहाँ पर सवाल उठता है कि आखिर आप कैसे नौकरी करते हुए अपने पैसे को रिकवर करें, आप अपना पैसा वापस लें। सबसे पहली बात कि अगर आप नौकरी करना छोड़ देंगे, आप इस वजह से नौकरी नहीं करेंगे कि मेरा सैलरी नहीं दे रहा है, तो फिर इसका क्या गारंटी है कि जब आप नौकरी छोड़ देते हैं तो आपको आपका सैलरी वह दे देगा। क्योंकि जब आप नौकरी कर रहे थे, अपना सेवा दे रहे थे, तब आपका कंपनी या फिर आपका मालिक आपका सैलरी नहीं दे रहा था। जब आप छोड़ देंगे तो उसका कोई भी गारंटी नहीं है यहाँ पर कि आपका वहाँ सैलरी दे दे। और यहाँ पर हो सकता है कि जब आप नौकरी छोड़ देंगे तो आपसे बात करना ही छोड़ दे, आपका फ़ोन ही नहीं रिसीव करे, या फिर जब आप अपने कंपनी में उससे मिलने जाएँ तो आपसे वह मिले ही नहीं, तो फिर यहाँ पर और प्रॉब्लम होगी। और जब आप नौकरी करते रहेंगे, जब यहाँ पर बातचीत होते रहेगा, तो फिर यहाँ पर यह उम्मीद होगा कि आपको वहाँ आपका सैलरी वापस कर देगा। दोस्तों, अब यहाँ पर सवाल उठता है कि आप कहीं काम कर रहे हैं, आप बार बार सैलरी मांगते हैं, फिर भी आपको वहाँ सैलरी नहीं देता है, तो यहाँ पर क्या क्या रास्ता अपनाना चाहिए। सबसे पहला और सबसे उत्तम रास्ता तो यही है कि आप पहले बातचीत का रास्ता अपनाएं। आप कोशिश करें कि बातचीत से पैसा वहाँ आपको लौटा दे। लेकिन यहाँ पर अगर बातचीत से पैसा लौटाना रहता तो फिर आपका कंपनी पैसा देने में इतना डिले ही नहीं करता। तो अब सवाल उठता है कि आखिर उसके बाद आप क्या करेंगे। दोस्तों, उसके बाद आप यहाँ पर अपने वकील के माध्यम से उसे लीगल नोटिस देंगे। जो आपका वकील होगा आपके बिहाफ में आपके कंपनी को लीगल नोटिस देगा। 90 परसेंट केसेज में लीगल नोटिस देने के बाद पैसे का रिकवर हो जाता है। कोई भी कंपनी यह नहीं चाहता है कि मैं अपना बिजनेस को छोड़कर कोर्ट थानों का चक्कर लगाऊं। जो भी समझदार व्यक्ति होगा वह कॉम्प्रोमाइज़ करने में ही भलाई समझेगा। अगर आप कहीं काम कर रहे हैं और आपका मालिक भी आपको सैलरी नहीं दे रहा है, और अगर आप हमारे माध्यम से सैलरी अपना रिकवर करवाना चाहते हैं तो आप हमें पहले इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। आप हमें वहां पर फॉलो करने के बाद हमें मैसेज कर सकते हैं और आप हमारे माध्यम से भी अपने कंपनी को लीगल नोटिस सर्व करवा सकते हैं। आप इंडिया में कहीं से भी हैं, उससे कोई भी मतलब नहीं है। हम पूरे इंडिया में अपनी सर्विस देते हैं और आप कहीं से भी हैं, किसी भी कंपनी में काम किए हैं, हम आपके बिहाफ में आपके कंपनी को सैलरी रिकवर करने के लिए लीगल नोटिस देंगे। लेकिन मैं क्लियर कर दूं कि यह मेरी पेड सर्विस है। तो पहले बातचीत का रास्ता अपनाना है और दूसरा लीगल नोटिस देना है। लेकिन अब यहाँ पर सवाल उठता है कि अगर लीगल नोटिस देने के बावजूद भी कंपनी पैसा नहीं देता है तो फिर आप यहाँ पर क्या करेंगे। तो फिर यहाँ पर आपको पेमेंट ऑफ वेजेज एक्ट के सेक्शन फोर में सीधे लेबर कमिश्नर के पास कंप्लेन करना है। आप यहाँ पर लेबर कमिश्नर के पास खुद भी जा सकते हैं या फिर आप किसी वकील की मदद भी ले सकते हैं।
और फिर जब मामला लेबर कमिश्नर के पास जाता है तो फिर लेबर कमिश्नर के द्वारा आपके पैसे का रिकवर कराया जाता है। और और फिर अगर वहाँ से भी मामला नहीं बनता है तो फिर आप कोर्ट में जाने के लिए तो स्वतंत्र हैं ही। लेकिन 99 परसेंट केसेज में जब मामला लेबर कमिश्नर के पास जाता है, जब आप पेमेंट ऑफ वेजेज एक्ट के सेक्शन फोर में लेबर कमिश्नर के पास शिकायत करते हैं तो फिर वहीं से आपके पैसे का रिकवर करा दिया जाता है। तो अगर आपने कहीं काम किया है और अगर आपका पैसा आपको मालिक, आपका कंपनी नहीं दे रहा है तो सबसे पहले आपको बातचीत का रास्ता अपनाना है, फिर उसे अपने वकील के माध्यम से लीगल नोटिस देना है और फिर उसके बाद आप यहाँ पर लेबर कमिश्नर के पास कंप्लेन कर सकते हैं। एक मैं आपको और ट्रिक बताता हूँ कि जब आप कंपनी में काम करते हैं और जब मालिक से पैसा मांगते हैं, आपको वह कल परसों का डेट देता है, उस समय आप चाहें तो फ़ोन से रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं ताकि वह एक्सेप्ट करे कि आपका पैसा यहाँ पर बकाया है। और यहाँ पर अगर आपके पास एविडेंस रहेगा, सबूत रहेगा, तो फिर यहाँ आपके लिए आगे चलकर काम देगा। अगर मामला आगे जाता है, लेबर कमिश्नर के पास जाता है, तो फिर आप अपने बात को साबित कर पाएंगे कि क्योंकि कई केसेज में जब मामला कोर्ट में जाता है या फिर लेबर कमिश्नर के पास जाता है तो मालिक पलट जाता है कि पैसा बकाया था ही नहीं। तो यहाँ पर जब आप पैसा मांगते हैं तो आप फ़ोन से रिकॉर्डिंग कर लें, जिससे यह स्पष्ट हो जाए कि वह एक्सेप्ट कर रहा है कि पैसा यहाँ पर बकाया है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके मन में और कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो मैंने अपना इंस्टाग्राम आईडी पहले ही बता दिया, Pritesh one five eight four. तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।